इन दिनों जहां राजधानी से लेकर छोटे बड़े कई राज्य और शहर मानसून के कहर से जूझ रहे हैं, वहीं अब महाराष्ट्र की उपराजधानी nagpur के लिए भी मौसम की चेतावनी मिल रही है। भारत मौसम विज्ञान विभाग ने 17 जुलाई से 21 जुलाई तक nagpur जिले में आंधी, बिजली और हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई है और इस अवधि के लिए येलो अलर्ट भी जारी किया है। हालांकि 18 जुलाई 2023 के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी किया गया है और कुछ स्थानों पर भारी बारिश की संभावना इस वक्त जताई गई है। इस दिन कई स्थानों पर बहुत भारी बारिश के साथ आंधी और बिजली गिरने की संभावना मौसम विभाग द्वारा जताई जा रही है।
मौसम विभाग द्वारा जताई जा रही संभावनाओं के चलते जिले में 7 से 21 जुलाई तक येलो अलर्ट में आंधी, बिजली और हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। साथ ही 18 जुलाई को ऑरेंज अलर्ट की चेतावनी दी गई है। इस दिन कई स्थानों पर भारी बारिश के साथ आंधी और बिजली गिर सकती है। इसी के साथ ही नागरिकों, विशेषकर किसानों से मौसम विभाग ने सावधानी बरतने को कहा है और नागरिकों को आत्मसुरक्षा के लिए कुछ जरूरी बातों का ध्यान रखने के लिए कहा गया है, जैसे कि बिजली गिरने के दौरान जितना हो सके घर के अंदर रहना जरूरी है और गलती से भी किसी पेड़ के नीचे ना खड़े हों। अगर नदी या नहर के पुल के ऊपर से पानी बह रहा हो तो किसी भी तरह से पुल पार करने की कोशिश ना करें। वहीं नदियों, झीलों और बांधों में नागरिकों को पानी में प्रवेश करने का प्रयास नहीं करना चाहिए। INBCN NEWS भी दर्शकों से अनुरोध करता है कि निर्देशों का पालन करें और आत्मसुरक्षा के लिए सतर्क रहे। INBCN NEWS के लिए अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।